नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप देख रहे हैं SPN9news। Gujarat में साल के अंत में चुनाव होने हैं और अब इस चुनाव को देखते हुए सभी पार्टियां सक्रिय हो चुकी है। दरअसल देखा जा रहा है कि गुजरात चुनाव से पहले bjp पर जोरदार हमला किया जा रहा है और अब गुजरात यहां पर चुनाव की जो मोर्चा है उसे संभाल लिया है ashok gehlot ने कांग्रेस पार्टी की तरफ से। जी हां, कांग्रेस पार्टी की तरफ से गुजरात की कमान ashok gehlot के हाथों में दे दी गई है और अब ashok gehlot गुजरात पहुंच चुके हैं। जी हां, गुजरात पहुंचकर ashok gehlot ने bjp के ऊपर जोरदार हमला भी किया और कई सारे मुद्दों पर बात की। साथ ही यहां पर रेवड़ी कल्चर को लेकर भी bjp और नरेंद्र मोदी के ऊपर निशाना साधा ashok gehlot ने। अगर कांग्रेस की बात की जाए तो पिछली बार विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने कड़ी टक्कर दी थी bjp को और गुजरात अहम इसलिए होता है यहाँ पर क्योंकि bjp का गढ़ माना जाता है। कई सालों से bjp गुजरात के चुनावों को आसानी से जीतते हुए नजर आ रही है, लेकिन पिछले बार विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने कड़ी टक्कर दी, लेकिन महज 7-8 सीटों से कांग्रेस चूक गई। लेकिन अब इस बार के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतर रही है। वहीं अगर बात की जाए तो आम आदमी पार्टी भी इस बार चुनावी मैदान में अपना परचम लहराने के लिए पूरी तरह से तैयार है। लेकिन गुजरात चुनाव में कांग्रेस की कमान सोनिया गांधी ने अब ashok gehlot के हाथों में दे दी है। दरअसल राजस्थान के सीएम है ashok gehlot, लेकिन अब गुजरात में भी अपना जलवा दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल ashok gehlot ने गुजरात पहुंचकर वहां की जनता से, मीडिया से खूब बातचीत भी की और साथ ही उनका धन्यवाद भी दिया। लेकिन आज bjp किस तरह से चुनाव जीत रही है, इस पर भी कई सारे सवाल ashok gehlot ने खड़े किए। ashok gehlot ने साफ तौर पर कहा कि आज संविधान के साथ bjp खिलवाड़ कर रही है। साथ ही bjp के पास आज एक ही मुद्दा रह गया है, वो है धर्म का मुद्दा। धर्म का मुद्दा लेकर bjp चुनाव जीतती है और जनता के लिए कुछ नहीं कर रही है। वहीं अगर गुजरात की बात की जाए तो लगातार कांग्रेस को गुजरात में झटके लग रहे थे, क्योंकि गुजरात के जो कांग्रेस विधायक है वो अपनी ही पार्टी का दामन छोड़ bjp में शामिल हो रहे थे। लेकिन अब गुजरात में एक बार फिर से शुरुआती दौर से काम शुरू कर दिया है कांग्रेस पार्टी ने और अब कांग्रेस पार्टी चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार है। और इस बार चुनाव में सबसे आगे कांग्रेस पार्टी की तरफ से ashok gehlot दिखाई दे रहे हैं। अगर बात की जाए तो इस बार मुद्दे कई सारे हैं गुजरात में, जिसे लेकर गुजरात की जनता bjp से नाराज है और इसी मुद्दों पर अब कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ने की तैयारी में है। चाहे यहाँ पर शिक्षा की बात हो जाए, स्वास्थ्य की बात हो जाए या रोजगार की बात हो जाए। और जिस तरह से हाल ही में जहरीली शराब का मुद्दा सामने आया है उसे लेकर भी bjp को घेरा जा रहा है। और साथ ही यहाँ देखा जा रहा है कि फ्री की स्कीमों की बात अब खुद कांग्रेस पार्टी भी करते हुए नजर आ रही है। इससे पहले केजरीवाल ने भी गुजरात में फ्री की शिक्षा, फ्री का स्वास्थ्य, बिजली, पानी का ऐलान किया था और अब कांग्रेस पार्टी भी इसी तरह का ऐलान करते हुए नजर आ रही है। लेकिन देखना यही है कि ashok gehlot के हाथ में जिस तरह से कांग्रेस की कमान सौंपी गई है, क्या इसके बाद गुजरात चुनाव में कांग्रेस कोई दमखम दिखा पाएगी? चलिए आपको ashok gehlot की वो वीडियो सुना देते हैं जहां पर गुजरात की जनता से ashok gehlot क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं।
गुजरात वासियों का बहुत सहयोग था, लगता था कि इस बार सरकार बन जाएगी, पर अनफॉर्चुनेटली आप जानते हो मोदी जी को जिस रूप में वो अपना आप को पेश करते हैं अभिनेता के रूप में। अभिनेता आप देखते हो कि बॉलीवुड के अंदर, मैं कहता हूँ बॉलीवुड के अंदर अभिनेता जो है सब तरह की एक्टिंग कर सकते हैं। मोदी जी ने जो लास्ट में देखे घबरा करके अचानक ही जो मणिशंकर अय्यर का स्टेटमेंट था उसको तोड़ मरोड़ के कहा गया मुझे नीच कह दिया है, मैं नीच हूं, एक सहानुभूति लेने के लिए। और प्लेन उतारे पानी के अंदर, उस वक्त में जो जिस रूप में वो पेश आए, विकार पागल हो गया, विकार गांडो छे जो कहते बोल रहे थे, हर व्यक्ति की जबान पर ही था विकास के बारे में। हम जहाँ के जाते थे तो लोग जोर जोर से बोलते थे, एक इश्यू बन गया था। उसको खत्म करने के लिए भी एक अभिनेता की तरह उन्होंने कहा मैं खुद विकास हूं। तो हमें कहना पड़ा अब हम नहीं कहेंगे, क्योंकि हम प्रधानमंत्री को पागल नहीं कह सकते। राहुल गांधी जी की मौजूदगी मुझे कहना पड़ा कि हमारे संस्कार नहीं है कि हम प्रधानमंत्री जी के बारे में कोई ऐसी बात बोलें। तो मुझे कहना पड़ा कि भाई विकार गांडो छे जो है छोड़ दो इसको, ये हमारा संस्कार है। उनकी तरह ये संस्कार नहीं है कि आप जिस प्रकार धज्जियां उड़ा रहे हो देश के अंदर, संविधान की धज्जियां उड़ा रहे हो, परवाह नहीं कर रहे हो कि लोग क्या सोचते होंगे। आप लोकतंत्र की हत्या कर रहे हो, लोग जेलों में बैठे हैं, लेखक, पत्रकार, साहित्यकार, एक्टिविस्ट, कोई कहाँ कहाँ बैठे हुए हैं कोई मालूम पड़ सकता है क्या? ये हालात देश के अंदर है। तो आप सोच सकते हैं कि उनकी अप्रोच ये है जो फासिस्टी है, वो खाली धर्म के नाम पर चुनाव जीत रहे हैं, उसी का उनको घमंड है।
उसी का उनको घमंड है। और एक ही इश्यू पे चुनाव जीत रहे हैं वो, ना विचारधारा पे, ना कोई प्रोग्राम पे, ना कोई पॉलिसी पे, ना गवर्नेंस पे। ये आपका गुजरात मॉडल या मोदी मॉडल था, वो बहुत ही मैं समझता हूं कि लोगों को गुमराह करने वाला था देश के अंदर, पूरी तरह गुमराह किया कि पता नहीं गुजरात मॉडल क्या होगा। अब 27 साल में आप देख रहे हो, और आपसे ऐसा कौन समझ सकता है, आप 24 घंटे हम लोगों की तरह ही, हम लोग राजनीति में कार्य करता है, आप पत्रकार की बिरादरी भी समाज सेवा ही करती है। चौथा स्तंभ जो कहलाता है तो ऐसा ही नहीं कहलाता है। आप भी 24 घंटे ही काम देखते हैं, भाई कोई घटना दुर्घटना, क्या फैसले हुए हैं, क्या फैसले, क्या फॉल आउट हो गई, तो देखते हैं आप लोग। आप ज्यादा कौन समझ सकता है कि 27 साल का इतिहास देखें, आपके पड़ोस में राजस्थान है। कल बात चल रही थी, 27 साल पहले हम लोग कहते थे, मैं मुख्यमंत्री बना था 98 के अंदर पहली बार, हम लोग कहते थे भाई देखो गुजरात कितना आगे बढ़ गया है। गुजरात से कोई आता है, अगर कार में वो सो रहा है, नींद आ गई उसको, जैसी राजस्थान आया नहीं और नींद खुल जाती उसकी, इतनी सड़कें खराब राजस्थान की, हम क्या करते थे। आज उल्टा हो गया है, आप सूरत से बड़ौदा आ जाओ, राजस्थान से आप अहमदाबाद आ जाओ, उल्टा बात होगी। आज शानदार तरीके से राजस्थान की गवर्नेंस हो रही है, शानदार सड़कें हैं, शानदार शिक्षा के क्षेत्र में बहुत प्रगति करी है। सारी जो प्रीमियर संस्थाएं देश की, पंडित नेहरू के जमाने की, IIT, IIM, AIIMS सहित सभी राजस्थान के अंदर है। शिक्षा में, स्वास्थ्य के अंदर हमने पूरे मुल्क के अंदर नंबर 1 हम लोग हैं। आपको आश्चर्य होगा कि चिरंजीवी योजना हमने बनाई है, राइट टू हेल्थ का बिल ला रहे हैं हम लोग, सोशल सिक्योरिटी है, कोई रेवड़ी नहीं है। प्रधानमंत्री जी कहते हैं रेवड़ी है।
तो जैसा कि आपने देखा कि ashok gehlot ने साफ तौर पर यहां पर bjp पर निशाना साधा, कांग्रेस पार्टी किस तरह से काम कर रही है इस पर भी कई सारी बातें अपनी रखी और गुजरात कांग्रेस और यहां पर राजस्थान कांग्रेस की तुलना भी की। साथ ही यहाँ पर गुजरात में किस तरह से bjp पार्टी काम कर रही है और कांग्रेस किस तरह से काम करेगी, इसे लेकर भी कई सारी बातें यहाँ पर ashok gehlot ने रखी है। लेकिन अब देखना यही है कि ashok gehlot के इन वादों से क्या गुजरात की जनता पर कोई असर पड़ता है और सोनिया गांधी ने इस बार गुजरात की कमान ashok gehlot के हाथों में देकर क्या सही कदम उठाया है, ये चुनाव के बाद ही पता चलेगा। चलिए अब देखना यही है कि साल के आखिरी अंत में चुनाव होने वाले हैं और इस बार के गुजरात चुनाव में बाजी कौन मारेगा, bjp या कांग्रेस या आम आदमी पार्टी। आपकी इस पर क्या राय है जरूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।